या अस्फल होता है लेकिन ना हम ठके ना हम हारे हमने अपनी पिछली कमियों को चुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंड माडियूल निश्चित तौर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ्ट रैंडिंग करेगा सभी तर्सकों के जानकारी के लिए अब हम इस्टों के अब तक के सभी लूनन मिसन्स की संग्षिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इस्टों का पहला मून मिसन चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLB राकेट के द्वारा सफलता पुरवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान वन चंद्रमा के सता पर पानी की खोश करके पहले ही इतिहास रच चुका है यही कारण है कि आज कल विस्टों के तमाम अंतरिक्ष वैग्यानिक और इस्पेस एजन्सियां चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इस्टों का दूसरा मून मिशन है जुलाई 2019 में इस्टों के सबसे ताकतवर राकेट LBM-3 द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग 4 साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलोमेटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिसन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्त LBM-3 द्वारा बहुत ही सटीक इंजेक्शन और मिसन मैनेजमेंट के वजह से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कार्यरत रहेगा अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा की लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्यपूर्ट पेलोड वय चारसी यानि की आर्बिटर हाई रिजूलिशन कैमरा बिश्रो का सबसे बहतरीन कैमरा है जो की चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भ अब ही आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इस रोक अब तक के लूनार मिशन्स का विवरन अब चलते हैं टूर्स चंद्रयान जो करेंगे तक का विवरन डूर्स चंद्रमा का विवरन अब हाई नमस्कार इस रोक अब चत्रमा इस रोक अब तक का आप अब श्रोक है से जुडने के लिए आप साधर आमंत्रित हैं। मैं पद्मदेव मिस्रा अपने को होस्ट स्रीमती आरुसी से एठ के साथ आप सभी को और देश-विदेश से जुड़े सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। 23 अगस 2023 आज की साम इसरो के वैज्ञानिकों और सभी अंत्रिक्ष वैज्ञानिकों के साथ लैंडर माडियूल को चंद्रवा के सतह पर उतरने के अयतिहासिक पलो को देखने के लिए तैयार और उत्सुक हैं। जी हाँ, इसरो के गौरोपूर इतिहास में एक और अध्याय जुणने जा रहा है। और आज हम सब लोग इसके साक्षी वनेंगे। आप ए सारे वीज्वल्स अपने स्क्रीन पर इसरो के मिसन आउपरेशन कॉंपलेक्स यानि मॉक्स से देख रहे हैं। जो की बैंगलूरू में इस्तित टेलिमेटरी ट्रैकिंग एंड कमान नेटवर्क इस ट्रैक से प्रसारित किया जा रहा है। आपको ध्यान दिला दूँ, इस समय हम लोग पावर डिसेंट सुरू होने से लगभग 22 मिनट दूर हैं। जो दर्सक थोड़ी देर से जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें। आप लोग इस एतिहासिक पल को इसरो के आफिसियल वेबसाइट, फेस्बुक, ट्विटर और यूटूब पे भी देख सकते हैं। प्रेस साथ लूटे साथ जानकारी सा निष्ट्र पीजर आप लूट्स, प्रेस्ट के लिए वेए वेपीजिए प्रेस्टिस्ट मे लूट्टर आप्रसन। अटेयर वीव्ले लूट्स होड़ी आपिस्वो और अप्रतिश्यू इस्ट्राक, शित्विए इनम्मबंगलूरू, करनाटका. To day we shall be witness the final phase of the critical and most technologically challenging mission operations of Chandrayaan 3 where the lander module will be making a safe and soft landing on the surface of the moon. These display screens show the countdown to the power descent start as well as the path that will be followed by the lander module. We are 18 minutes away from the commencement of power descent. डिजा इस अब ब्रिंक अबेट इस्ति आफ इस वी पीड़ित बिए बेत बेट बेत तो विटने लिए अबिनीग ऑन्मोन्स साथ पोलारी इंग कि इसको का पहला मून मिशन चत्रेयान वन अक्टूबर दो हजार आठ में पीए सेल्बूर्ट धन्यवाद आरुसी अगर मैं सही मायने में कहूं तो अंतरिक्ष का कोई भी मिशन हो और चाहें किसी भी देश के द्वारा संचालित किया जा रहा हो इस रोग मिशन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के बीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिशन सफल या असफल होता है लेकिन ना हम ठके ना हम हारे हमने पिछली कमियों को सुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंडर माडियूल निश्चित्त तोर पे चंद्रमा के सिता पर सेफ और साफ्ट लैंडिंग करेगा सभी दर्सकों के जानकारी के लिए अब हम इसरों के अब तक के सभी लूनर मिसंस को संचिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इसरों का पहला मून मिसं चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLV राकेट के द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान वन ने चंद्रमा के सता पर पानी की खोज करके पहले ही तियास रच चुका है यही कारण है कि आजकल 20 के तमाम अंतरिक्ष बेग्यानिक और स्पेस एजन्सिया चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान 2 की जो इसरो का दूसरा मिशन है जुलाई 2019 में इसरो के सबसे ताकत्वर राकेट LVM3 द्वारा सफलता प्रोवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग चार साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिशन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्तु LVM3 दुरा बहुत ही सटीक इंजेक्षन और मिशन मैनेजमेंट के वज़ा से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कारेरत रहेगा अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा के लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्तपूर्ड पेलोड OHRC यानि की आर्बिटर हाई रेजूलूशन कैमरा विश्व का सबसे वेतरीन कैमरा है जो कि चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रहा है अब मैं आरोसी जी से निवेधन करूँगा कि वह आप लोगों को इसरो के बरतमान मिशन चंद्रयान 3 के बारे में बताएं अब ही आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इसरो के अब तक के लुनार मिशन का विवरन अब चलते हैं तोर्स चंद्रयान 3, the follow-up mission of Chandrayaan 2, which has been designed to accomplish our mission goals The primary objective of Chandrayaan 3 mission is the demonstration of safe and soft landing on the lunar surface This demonstration is a critical aspect for ISRO's future interplanetary missions In addition to this, the mission objectives also include demonstration of roving capability and conduction of in-situ scientific experiments on Moon's surface Carried on the shoulders of India's heaviest rocket LVM-3 on the 14th of July, Chandrayaan 3 was placed in the precise elliptic parking orbit of size 170 by 16. 36,500 km ISRO, in its mission plan of following the incremental trajectory approach, carried a total of 5 Earth-bound maneuvers The 5th apogee raising maneuver, which took place on the 25th of July, placed the spacecraft in an orbit of 250 by 1,27,000 km At the early hours of 1st August, the Translunar injection was carried out, after which the composite module began the final leg of its long journey of nearly 384,000 km for its rendezvous with the Moon The TLI was a key step in the mission, enabling the spacecraft to escape Earth's gravitational pull and travel to the Moon An orbit of 288 by 369,328 km was achieved at the end of the Translunar injection The Translunar injection The Translunar injection The Translunar injection माडियुल को लगवग 150 किलो मीटर के सरकुलर आर्बिट में स्थापित करने के बाद 17 अगस 2023 को प्रपल्सन माडियूल से अलग कर दिया गया। पुनह लैंडर मॉडल के आर्बिट को दो डूइबुस्ट मैनिवर्स के द्वारा एक सो पचास किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट से घटा कर पचीस गुड़े एक सो तीस किलो मिटर के एलिप्टिकल आर्बिट में स्थापित कर दिया गया इस दोरान यह भी सिनुष्चित क कर दिया गया कि 800 न्यूटन के चारो थ्रटेवल थ्रस्टर्स पावर डिसेंट के समय किसी भी चुनोती का सामना कर सकें लैंडर मॉडूल इस आर्बिट में चार दिन तक चंद्रमा की परिक्रमा करता रहा ताकि इसके सभी सब सिस्टम को पावर डिसेंट से पहले कार्यात अक्मक रूप से वेरिफाई और वैलिडेट किया जा सकें इस दोरान चंद्रयान 2 और लैंडर माडूल की आपस में बातचीत भी हो चुकी है और संचेप में अब तक की यात्रा की बात करें तो लैंडर माडूल अब तक 21 बार प्रतिभी के और लगभग 120 बार चंद्रमा क ज्यार का चकर लगा चुका है और इस पूरी आत्रा में लगभग 55 लाग कीलोमेटर की आत्रा भी बात्रि कर चुका है अब तक के इस पूरे अभियान में यह भी सुनिश्चत किया गया की सारे और ज्यायर माड इस प्रकार किये जाएं कि लैंडिक है पावर बडेशन के फिंश வ्लीं की चंटुनक्रों,की जारीजरải स्क्राइ्थ अठेछ्टरी को शर्चículo 10 आट पूंक्यूर्यूजा हो जारीया कीजि़ट और विल्हाथ हैंGARU जारी प्यांथ में सिर्पिस्टूर्टिनेुग इस अजाट की शर्चिछ हाओ ।।, प्रिजब अगय प्रियु केशने और ओयूरूद़ एंग्जिति इनु मेड़ूजिए आपस्टी की तूप बॉल्ड र। ने लाज़ूज पाउ। एंग पाने विलाणले से पाने के लिए। इन से लोब गलिए।As कम कलते हैं. The new and improved Chandrayaan-3 design has been built after envisaging all the scenarios which the lander module can encounter. With several software improvements provisioned for full level redundancies, a plethora of special tests, namely the integrated hot test, integrated cold test and lander leg drop tests were carried out for the lander module. The success of these tests has provided great confidence in the performance of all the on-board sensors, propulsion system and associated guidance, control and navigation algorithms. The key findings during the tests have enabled to improve the overall system performance. The largely unexplored south pole of the moon has been chosen as the intended landing site since there is a possibility of finding ice and other minerals which would be vital resources for future explorers. Apart from continuing investigations pioneered by Chandrayaan-1 and Chandrayaan-2, the Chandrayaan-3 mission will also provide invaluable data to the science community around the world. Let us give our viewers a glimpse on the configuration of Chandrayaan-3 mission. प्षिर्टेक एक्षा मिसेंप्लान। लगभग लगभग चंद्रयान 2 के तरह ही बनाया गया है यहाँ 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 भी सुनिश्चित किया गया है कि चंद्रयान 3 को रॉकेट से अलग होने से ले करके चंद्रमा के निकट्तम कक्षा में स्थापित होने तक सारी गत्विदियां चंद्रयान 2 के तरह ही हो और अब हम यह कह सकते हैं कि यह प्लान पूरी तरह से सत प्रतिसत सफल रहा हलाकि लैंडर माडूल के सेंसर्स और प्रपल्सन सिस्टम को इस तरह से मजबूत किया गया है कि लैंडर पावर डिसेंट के समय किसी भी आपदा से बाहर आ करके मिसन के मुख्य विद्देश्य को पूरा कर सके इस क्रम में लैंडर के मुख्य सेंसर्स कारा, लासा, लेच बीसी, लडीवी और लेच डैक का कारयात्मक परिक्षड़ भी किया जा चुका है LDV जो कि पूर्ड़ता स्वदेशी तकनीकी से बनाया गया एक नया सेंसर है, इसका मुख्य कार, लैंडर के विलासिटी को तीनों अक्षों में कम्प्यूट करना है पावर डिसेंट के दौरान, लैंडर के सटीक पोजीशन और विलासिटी का ज्यान होना बहुत ही आवस्यक है लिराव यानि लेजर इनर्सियल रिफरेंसिंग और एक्सिलोरोमीटर पैकेज, इस कारे को पावर डिसेंट के दौरान बखुवी निभाएगा ट्रजेक्ट्री जनरेशन, जो कि चंद्रयान थ्री मिसन के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हर आर्बित मैनिवर के बाद यह सुनिश्चित किया जाता है कि लैंडर की मिसन अब्जेक्टिव को ना बदले इस क्रम में मैं यह भी आपको बता दूं कि आर्बिट डिटर्मिनेशन जो कि उपग्रह के पोजीशन और विलोस्टी को बहुत ही अकुरूइटली बताता है एक बहुत ही कठिन और जटिल कमपुटेशन और एस्टिमेशन होता है यहाँ यह भी जानना महत्वपूर्ण है कि चंद्रयान 2 का ओय चारसी पेलोड अब तक काफी उचे अस्तर का डैम प्रदान किया है जिसके फल सुरूप लैंडिंग साइट के सीमा को बढ़ा कर चार गुडे 2.4 किलो मेटर कर दिया गया है जो कि पावर डिसेंट के दौरान साफ्ट लैंडिंग कराने में काफी सहाइक सिद्ध होगा आपर मुझे थार्ण चैनर थे इस उप्पिट अप्री इस एक थूप दो सुपसिकाट दे पेलोड इंस्तूमेंस वाई चंडे आन चंडे आन चंडे आपटींड अवकर अबितर अबंदन के बार ब्चानिज अवर्टू अब्र्ण अवकर लाओ . और वづे बाष्ब मेंनाट, बार में विलहाजर यज सेली।ius हमें विलोना सेलीय के स्थाफिजन टा झानले mouth. the lander carries a seismometer ilsa that can sense impact events and lunar quakes the thermal probe chest will measure the temperature profile and thermal conductivity of moon's regolith the rambha payload will carry out lunar ionosphere studies while the laser retro reflector array shall be a passive location indicator for future spacecraft equipped with laser altimeter the propulsion module has not been left behind and an experimental shape payload has been added to it as a value addition it will help in understanding the nature and characteristics of water rich planets and will also aid in the future study of potentially habitable exoplanets we are minutes away from the start of power descent the entire power descent shall be carried out by the onboard autonomous landing sequencer or ALS with a series of instructions preloaded to the lander module these instructions include the commands to be executed data to be collected and analyzed and decisions to be made and executed autonomously throughout the power descent we have continuous flow of lander telemetry data from ISRO's deep space network IDSN 32 located in Belalu Bangaluru the data is being acquired real time by station and is flown to the mission operation complex through our communication links in addition to it we also have support from ISA and JPL DSN stations there will be no ground intervention once the ALS takes charge the preparation for today's event had started 48 hours before wherein various pre-selections and uplinking of parameters for the autonomous landing sequence were carried out the hold descent is divided into four phases the rough braking phase the attitude hold phase fine braking phase and the local navigation phase or the terminal descent phase Jee haan attitude hold phase which is the second power descent is another power descent one huge phase a very huge phase 10 seconds if the small duration lander would be the 2 huge compassion sensors CARA and LASA lander to exertion lander's height 8 km की उचाईब पर होगा. During the rough braking phase, the lander velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second. The altitude will be brought down from 30 km to 7.4 km at the end of rough braking. Currently, we can see the scientists are analyzing the lander data. जी हां, हमें देख सकते हैं कि mission operation complex roof में बैठे सभी वैज्यानिक ये जो भी data देख रहे हैं वो Deep Space Network IDSN 32 के द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है. और अगर हम आप बात करें, Power Descent के तीसरे चरण का जो की fine breaking phase होगा, जिसमें landing side से just 800 meter की उचाई पर vertically होगा, इस चरण को पूरा होने में लगभग 3 मिनट लगेंगे और इस चरण के पूरा होते ही लाइंडर की velocity लगभग लगभग सुनने हो जाएगे. The scientists here at ISTRAC are glued to their systems, analyzing all sorts of complex data. We are very close to the power descent, to the start of the power descent phase. जी हाँ, अगर हमाब बात करें power descent के चौथे और अंतिम चरण का, जो की local navigation phase या terminal descent phase भी कहा जाता है, इस दोरान लाइंडर के दो engine बंद कर दिये जाएंगे और लाइंडर के sensorों द्वारा इसके height और velocity की गड़ना, inertial navigation को भेज दिया जाएगा. इस दोरान लाइंडर 150 मीटर की उचाई को प्राप्त करने के बाद, खुल 131 सेकेंड लगाएगा, इस पड़ाव पे आने के बाद पुनहा लाइंडर 22 सेकेंड के लिए hovering करेगा. आप इस समय अपने स्क्रीन पे Mission Operation Complex में बैठे, सभी माननेगड़ों को देख सकते हैं, जो की बहुत ही उच्षुकता के साथ टेलिमेटरी डेटा को देख रहे हैं. अभी हम लोग Power Descent सुरू होने से जस्ट कुछ ही पल दूर हैं. Power Descent सुरू होने में लगभग लगभग 30 सेकेंड ही बचा है और हमको यह सारे डेटा Mission Operation Complex Room में IDSN 32 के द्वारा जो की लागातार lander के connection में बना हुआ है प्रदान कर रहा है. Dear viewers, the Pivotal Power Descent has begun and the lander module is propelling towards the moon's surface along the intended trajectory. जी हाँ, अब हम अब देख सकते हैं, रफ ब्रेकिंग फेस की सुरुवात हो चुकी है. During this rough breaking phase, the lander velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second. The altitude will be brought down from 30 kilometers to 7.4 kilometers at the end of rough breaking. All this in the duration of 690 seconds or 11.5 minutes. Currently, the Laser Inertial Reference and Accelerometer Package, Liraap, is aiding in the navigation. जी हाँ, अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, कि lander अब तक कुल 191 km horizontal दिसा में चल चुका है, और अभी तक इसकी विलोस्टी लगभग 31 km बनी हुई है. The lander module has traveled a distance of approximately 228 kilometers. The complete downrange that will be traveled during this phase shall be nearly 713.5 kilometers. जी हाँ, खुल 745 km के इस रफ ब्रेकिक फेज में आप देख सकते हैं, कि हम लोग लगभग लगभग अपनी आत्रा 20% complete कर चुके हैं. Power Descent की यह सुरुवात हम कह सकते हैं कि बहुत ही सटीक और सधी हुई है, जिसमें lander अपने बेगमान को अनुमानी तरिक से घटा रहा है. The altitude of the lander module will reduce from 7.4 km to 6.8 km, during the next phase which is going to be the attitude hold phase. We can currently see that the altitude of the lander module is nearly 31 km. RCC अभी हम इस Ground Trace को देखते हुए कह सकते हैं कि रफ ब्रेकिंग फेस की सुरुवात बहुत ही अच्छे तरीके से हुई है. आप यह देख सकती हैं कि जो भी प्रोजेक्टेट Ground Trace है उसी पे अपना lander module आगे चलते हुए बढ़ रहा है. अभी तक यह देखा जा सकता है कि lander module लगभग लगभग 370 km चैटीस दिसा में चल चुका है. The mission operations team is analysing the data. We can all see the seriousness and the concentration with which each and every parameter of the lander module is being analysed. The performance so far seems to be nominal. जी आरुसी, चुकि ALS एक्टिवेट किया जा चुका है, इसलिए Ground से कोई commanding नहीं की जा रही है. इस दोरान आपके screen पे सारे data इसरो के Deep Space Network से real time में आ रहा है. इस mission में second और third order guidance polynomial का प्रयोग हुआ है, जो कि inertial thrust और angle के हमेशा सुनिश्चित करेगा. During the entire descent there is no ground intervention as the ALS has taken charge. The preparation for today's event had started nearly 48 hours before wherein various pre-selections and uplinking of parameters were done. We can see that the vertical velocity of the lander module has been brought down. It is continuously coming down. And the ALS had already been initiated one hour before the scheduled time of the power descent start. Following this, the throttle-able engine electronics module, the TEC-M, was switched on and lander was oriented to the favorable attitude. Yes, yes, you can see on your screen that the lander module, which had a velocity of 1680 meter per second, has been increased by 1150 meter per second, which has been a very majestic start, for this rough breaking phase. के लिए यहां पर मैं आपको यह भी बताते चलूं कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि The lander module का altitude धीरे धीरे अब कम होता हुआ दिख रहा है, और जो कि expected भी है. अभी हम बात करें, current altitude की, तो जो कि 28.6 km के आसपास है. आप स्क्रीन पर यह भी देख सकते हैं, चंडरयांत्री lander imager display. The lander imager is continuously giving, is continuously taking photographs of the moon's surface and that is also being streamed here. Currently the horizontal velocity has been brought down and the distance travelled is 574 km. The current altitude is 27 km, as can be seen on the screen. जी हाँ, करीब करीब अपने आधे सफर को पूरा करते हुए इस रफ ब्रेकिंग फेज में, lander बहुत ही आगे के तरफ बढ़ते हुए, अपने उचाई को घटा रहा है. अगर अब बात करें, तो lander की उचाई चंद्रमा के सतह से लगबख 27 km से नीचे हो चुकी है. करीब करीब 26.7 km के आसपास है. The next phase after the rough braking phase is the attitude hold phase, which will be for a duration of nearly 10 seconds. The lander will be oriented such that both the altimeters will be looking exactly towards the moon's surface. At the end of this attitude hold phase, height measurement update to navigation system will be given from the laser and car band altimeters. Currently, we are in the middle of the rough braking phase. जी हाँ, अगर हम ध्यान से देखें, तो लगबख आठ मिनिट की यात्रा के बाद, lander अपनी horizontal velocity को लगातार कम करते हुए, अपनी उचाई, अभिक्य उचाई की समझे 24 km की उचाई पराप्त कर चुका है. अब तक के आकड़ी को देखते हुए, हम कह सकते हैं कि landing पूरी तरह से nominal है. यहाँ पर हम देख सकते हैं कि horizontal velocity लगातार कम होती हुए दिख रही है. अबंद्धती है अपन। लगरा कि अपन। नचाई,?!? अजरे घन्युलिंद मॉर्फ się कर अदिटती हुए, इसकाह casos हैूस, कि दिख मिजन सेında घरेक्र चुब्सवाले कि but, कि को देख तक हैं इसकते हैं κάने़ अभी आप देख सकते हैं कि लैंडर की होरीजिंटल विलोस्टी लगवग लगबस साथ सो बीस मीटर प्रतिसेकंट हो गई है लगवग लगवग हम एका सकते हैं कि 900 मेटर सकेंड विलोसीटी को कम किया जा चुका है at the same time we can see the altitude of the lander is just 17.8 km from the moon surface which is going to be around 7.4 at the end of the rough breaking phase सो फ़ेकмен कने टोत प्र catalog हमजाएंगे तोफने फार मेर्ट फ़ेंगे, एक प्रामेक मेवार्ट प्रो आ झार्श। सन्सर हो चैक obviamente मेवल वी समझेसे प्रामेंगे हो इसे प्रामेंगे कॉल मिल्स का थि utmost udah अपने कारे को पूरी तरह से अंजाम दे रहे हैं, और लेंडर के हरिजंटल विलास्टी को लागातार कम कर रहे हैं. अब तक लाइंडर लगभग लगभग अपने पचहतर से 80% की आतरा को पूरा कर चुका है। जी हाँ आरुसी, अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकती हैं कि जो करेंट आल्टिटूड है चंद्रमा के सतह से लगभग लगभग 10 किलो मेटर के आसपास है। जी हाँ, हम अपने जी हाँ, हमारे प्रधान मंत्री जी, स्री नरिंद्र मुझी जी, हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए दक्षडी अफरीका के जोहानस बर्ग से जुड़ गए हैं। ये जी हमें। Yes, we are privileged to have with us honourable Prime Minister of India, Sree Narendra Modi ji, who has joined us from South Africa's Johannesburg to encourage us. जी हाँ आपे देख सकते हैं आइटिट्यूड होल्ड फेस भी बहुत ही आसानी से लैंडर फेस ने पार कर लिया है और अब फाइन ब्रेकिंग की सुरुवात हो चुकी है अभी हम यह देख सकते हैं के लैंडर की उचाई लगभग 5.6 किलो मिटर है जो के इस फेस के उपरांत लगभग लगभग 800 मिटर हो जाएगे we can hear from the mission operations team that the sensors are performing nominally and we are currently in the midst of the fine braking phase which is going to continue for three minutes and the altitude is going to be reduced to nearly 800 meters at the end of this phase जी हाँ, जैसा की आरुसी जी ने बताया की लगभग 3 मिनट के उपरां लैंडर की हाइट लगभग 800 मिटर vertically होगी और यहाँ पे लैंडर की horizontal velocity, vertical velocity, even downrange भी लगभग लगभग सुनने होगा we can see the visual of the lander module and we can see that the downrange traveled is nearly 831 kilometers जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं की लैंडर की उचाई अब चंद्रमा के सता से लगभग 3 किलो मिटर से कम हो चुकी है we are very close to the moon's surface, nearly 2.6 kilometers as we can see we are very close to the moon's surface, जी हाँ, अभी आप देख सकते हैं की लैंडर की उचाई लगभग लगभग एक किलो मिटर के आस पास है we are nearing the final phase of the power descent which is going to be the vertical descent phase or the local navigation phase जी हाँ, अब हम fine breaking ways के एक दम करीब आ चुके हाँ आप तालियों के गड़गड़ाहट से सुन सकते हैं की हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सफलता पुर्वक हासिल कर लिया है और अभी हम vertical descent phase में आ चुके हैं इसकी सुरुवात भी बहुत ही अच्छे दंग से हो चुकी है lot of applause indicates that till now the performance has been nominal we are in the vertical descent phase one the altitude is being brought down from 800 meters and we are nearing and approaching the lunar surface जी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि lander क्या height लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम landing site के जस्ट उपर है और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग 600 meter के आसपास है इस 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 फेस के दोरान लगभग एक चोब पचास मीटर के उचाई पे पहुचने के बाद लैंडर अगेन लगभग 20 से 20 से के लिए होवरिंग करेगा वे आवग लंड लाये से लिए बाद लाद101 के लिए See.. कर लोस से लिए से लाद Proseं़ेश ह। लाद लेंड वेली के ल रादीतर्ट्य। है समय हम स्टाई लग लूण लादूर्ट्स और लादीके लादीक लगभग जी हाँ आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं यह जो पत्निर धारित किया गया है लेंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं चंद्रमा के सताप से जो कि शुके सकते हैं जो कि सकेंड हवरीट फेस के कंपलीट होने के बाद इन सारे वैज्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ अगर फिर से ध्यान से देखें तो आल्टीटीड पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगवग लगवग एक सो पैतीस मीटर की उचाई पे हैं The sensors that are updating at this point are providing confirmation of the safety of the landing site As expected, the retargeting is going on and this is a very good signature for the lander अभी आप यह देख सकते हैं कि lander की उचाई लगवग सत्पैसेट मीटर के आसपास बची हुई है Currently only two engines are now being fired and we are nearly at zero velocity, vertical and horizontal We are we were hovering and now we are approaching the moon surface We can see the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji who is here to encourage us and he is critically looking at the vision of the visuals Ji haan, aap apnei screen pe dek sakte hain, ki hum People are applauding, let us all wait to hear from the Secretary Department of Space and Chairman Isro Shri S. Somnath Lander module पूरी तरह से safely और softly चंद्रमा के सतह पे land हो चुका है यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की बात है Hindi में एक कहावत है की चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं की चंदा मामा अपने घर के बहुत ही ओंदा, व्द। यह हम रख ढख वाध मैं हमाद की चंदा नीय प्रदाना प्रदान मंदु झी ऑमशकार मेरे प्यारे परिवार जनो जब हम अपनी आँखों के सामने ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं तो जीवन धन्य हो जाता है ऐसी ऐतिहासी घटनाएं राष्ट जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है ये पल आब विश्मनिय है ये च्छा अभुपुर्व है ये च्छा विक्सीद भारत के संखनात का है ये च्छा नए भारत के जैगोश का है ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है ये च्छा जीत के चंद्रपत पर चलने का है ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है ये च्छा भारत में नई उर्जा नया विश्वास नई चेतना का है ये च्छा भारत के उद्यमान भाग्य के अहवान का है अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकि ये अमर्थ भर्षा हुई है हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया और हमारे वेज्ञानिक साथियों ने भी कहा इंडिया इस नाव अन दे मून आज हम अंतरिक्ष में नए भारत की नई उडान के साक्षी बने है साथियों मैं समय ब्रिक्ष समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफ्रीका में हूँ लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महाभियान पर भी लगा हुआ था नया इतिहास बनते ही हर भारतिय जश्न में डूब गया है हर गर में उत्सव शुरू हो गया है रदे से मैं भी अपने देश वाच्चियों के साथ अपने परिवार जनों के साथ इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ मैं टीम चंद्रयान को इस्रो को और देश के सभी वैज्यानिकों को जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ जिनोंने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्न किया है उत्सा, उमंग, आनंद और भावुक्ता से भरे इस अद्भुत पल के लिए मैं 140 करोर देश वाचियों को भी कोटी कोटी बढ़ाईया देता हूँ मेरे परिवार जनों हमारे वज्ञानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिणी द्रू पर पहुंचा है जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुंच सका अब आज के बाद से चांद से जुड़े मिठक बदल जाएंगे कथानक भी बदल जाएंगे और नई पिड़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी भारत में तो हम, हम सभी लोग धर्ती को मा कहते है और चांद को मामा बुलाते है कभी कहा जाता था चंदा मामा बहुत दूर के है चंदा मामा बहुत दूर के है अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहा करेंगे चंदा मामा बास एक तूर के है चंदा मामा बच्चे कहा करेंगे ताव कि अच्चे की अच्चे का अच्चे करेंगे that we present and that we represent has been welcomed universally. Our moon mission is also based on the same human-centric approach. Therefore, this success belongs to all of humanity and it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world including those from the global south are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. मेरे परिवार जनों चंद्रयान महाभियान के युपलब्दी भारत की उडान को चंद्रमा की कच्छाओं से आगे जाएगी. हम हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ परखेंगे और मानों के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे. हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांख्शी लक्षत ताय किये. जन्द ही सूर्य के विश्त्रित अध्यन के लिए इसरो आदित्य एलवन मीशन लॉंच करने जा रहा है. इसके बाद शुक्र भी इसरो के लक्षों में से एक है. गगन यान के जरिये देश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है. भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काइद नौर्ड लिमीट. साथियों, साइन्स और टेकनलोजी देश के उजवल भविश्य का आधार है. इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा. ये दिन हम सभी को एक उजवल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा. ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिद्धी का रास्ता दिखाएगा. ये दिन इस बात का प्रतीक है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है. एक बार फिर देश के समी वज्यानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के मिशन के लिए धेरो शुब कामना है. बहुत बहुत धन्यवाद. बढ़ हैं. भी प्रेटार्टार्टार्टार्ट बाप अप्रशडिजिव बाट अजरी नियां प्रेश्टा थे प्रेट ऺश्यक्वरीय निय्यूंग गाज कर सक Lcker Let me take this opportunity to thank the people behind this mission. The project director of channel day entry. He is here. वेर्हम पुडवल, झालूरिशन शुडियन बना कुल शुडियन आ Sophनides sector, इंहान अन्स 나रो चुडियन आ लिơकर मांच। ढर आफ। आफ।, हडम्स चाहित्ग कर्कायर कॉछ। कि अपके अपके अप्रेट है अजय कोई और अपपनुनों मेश। इपूज स कि अपपनुच अपपनुचे अपपन। ऑठति नपस्टपिक इपर इस हैँ सब्सक्राइवेस्थ यंज गुब फजू जिस ओूवल प्रहुर्स्टेर्टं लादोरो uzदोलनISTल्सलिष अपर π??? बेकरी नождения देकरादे को ए्यूषरें लाष दो पाहले लूमानी लारी 5 है टोच जेकरा प्रोप्रस्टेर्टंट लाफ़ मेनन लुाoben अजरद टूवसुएड नालु वडाया istवaire और ही और सथ्से स्थेस करकिक हम zijn सitating the critical operations review committee for thoroughly reviewing the mission operations right from launch till this date the target was on spot because of their review process I also what I is no right management right from chairman is you directly what doesn't I the centers and I are communism and my finally my thanks to the utiliser project executives जुटे प्राविशजी तर आफ छाफ धूंद अरुट किहा फूंद ऑट शूंद इंक पूंट्स फित अवे ओिल ऑध टॗ इन्टर खार फ्राना ट्रदेश्क ट्रेसंद डाता ट्रलियंड बुकाटं किश्क्ट ट्न गार फिल डिया इन प्राढ्र करेज़् चेर्में स्टरोवे से धिए मुझाली ने मलते हैं पर कर्वें लुड़िए एगरें मेस कि रुड़ एंपोरी थे और वे थेने कि रुड त अर और रॉड़ ध。 अशोचे प्रज़ दियुकत अपस्वेंग अबस्ट विह स्थीज वित्ट अबस्ट इप्स्ट के लाइए रड़ च्ट एंन्री पांए क्ट्राइब दूस्ट टूस्तिंग अचरिए और बियुत अज़ा इम शल्रे हम उन्रेश चॉण प्रफिटर अफ्तिए नहीं रपेड and starting from the reconfiguration to all the special tests and the simulations we have conducted meticulously and this has been possible only because of our immense effort from our Chandrayaan 3 team and of course Vidhi with the guidance with the guidance from our chairman ISRO, our directors and all our experts with all this it has been possible thank you one and all thank you for all the minutest help which has been provided from all the areas of departments thank you, thank you Chandrayaan 3 is a result of the work done by thousands of scientists, engineers, our staff and industries and support team across ISRO and other places other institutions and Shankaran has been the lead of the center which integrated all of these efforts in the last so many years so I request him to speak on behalf of all of you thank you thank you very much for the affection that has been displayed today now today we have achieved what we set out to achieve in 2019 it was delayed by about 4 years but we have done it when Chandrayaan 3 was launched after the separation of the spacecraft from launch vehicle I said I will speak the rest of the things after the soft landing so here I will take couple of minutes to tell the tremendous amount of effort that has been put in by the entire project team when I say project team it is not just only the project director and associate project director of course they are the face of the project they have been living, sleeping, eating, breathing Chandrayaan for the last 4 years they have been supported by such a large number of people particularly in the navigation guidance and control area propulsion system this area the amount of effort that has been put by people the number of simulations that have been done the number of reviews they have gone through the amount of criticism they faced and overcome that it is as a person who has been watching this for the last 4 years along with them my heart feels my heart goes out for them the amount of effort is tremendous that is what Israel is all about that is what our organization has taught us to do now today this success has put us even more higher responsibility as the honorable prime minister was telling because we have set the bar now so high nothing nothing less than nothing less spectacular than this is going to be inspiring for any any of us in the future so as the honorable prime minister mentioned we will be now looking at putting the man in space putting a spacecraft around Venus and landing a craft in Mars work on all these activities are going on for a few years and this success today will inspire us and will spur us to take those efforts even more strongly so that we will make our country proud again and again and again thank you very much for every one of you who have directly or indirectly participated in this mission encouraged us intentionally or unintentionally helped us in all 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 for every one of you a big thank you because even even a casual remark an unintended point can can help a person who is striving to reach a goal the person who is making that remark may not have meant it that way but sometimes it can ignite that's why I said that even unintended help is is very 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 welcome and we are very very thankful for that thank you team ISRO for supporting all of us the amount of affection we received when this mission came into this final stage the number of people who gave us confidence that nothing can go wrong and this is going to be successful the amount in fact I was not that much confident because we have seen couple of times issues because I know very well as a person who has been doing in this in this domain for 36 years I know there are thousands of things any of that could can anytime go wrong and derail but so many of the people because that I only see as the reflection of the effort we have put that people are so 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 happy to see this effort and they want us to succeed it is not that we are they know that we are going to succeed the people want us to succeed so thank you very much for everyone for your love and affection we will continue to do our best and make our flag fly ISROs as well as India's flag fly high thank you very much honourable honourable Prime Minister called me and conveyed his greetings to each one of you you and your family for the wonderful work you did in ISRO so thanks thanks to him for the support that he is giving to us for missions like Chandrayaan 3 and the missions that are in the offing I think that's a great word of comfort that we are receiving for pursuing the inspirational work that we are doing for the nation I want to tell you and I want to thank you also for each and everyone who prayed with us in the last many days who wanted this success to happen in ISRO I thank all those people in all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years I want to specifically thank some senior people who have been standing with us especially the name of Kiran Kumar sir and Mr. Kamalakar Sri Kotesha Rao they have been helping so much they were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure nothing goes with any mistakes and of course this is not the work of us alone this is a work of a generation of ISRO leadership and ISRO scientists and this is a journey we started in Chandrayaan 1 continued in Chandrayaan 2 and Chandrayaan 2 craft is still working and doing lot of communication work with us and all the team that contributed to building Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 should be remembered and thanked while we celebrate Chandrayaan 3 and this is an incremental progress and definitely a great huge one it is and thank you so much for all the support and work that you have done thank you for all हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है करें इअ करें करें कि जो झाल झाल कोई संना स्पुने नजल स्चे एंचता स्टैन नेतान। प्रश्वादाओर स्प्राप्टा फ्ले एंचता। थी गारान प्रिंगां प्रिंपकों मसक चणीनिस् को हैं यान शका हैं नकाट स्टैने में झाल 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 झाल